एहेंकार मौनुष्य से वह सब कराता है जो अंत में उसके भिनास का कारण बनता है इसलिए जीवन में जितना जल्दी हो सके अपना एहेंकार त्याग दे परोद बुरा होता है पर जहां जरूरी हो वहां दिखाना ही चाहिए नहीं तो गलत करने वाले तो एहसास ही नहीं होत असना क्योंकि यह बुरे वक्त चहरे याद रखता है। परेशानिया तो हर किसी के जीवन में आती है। उदासिया चहरे पर दिखाई दे यह जरूरी नहीं। सबसे समझदार और सातिर बुद्धिमान वह ब्यक्ति वही है जो सफलता मिलने पर एहंकार मैं नहीं आता और विफलता मैं गम मैं नहीं डूब जाता। अगर मेरे भक्त मौन होकर मेरे बिश्वास पर सब सुन रहा है तो याद रखना उसके मौन का और उसके बिश्वास का जबाब स्वयम मैं दूंगा गीता मैं लिखा है जब इनसान को जरूरत बदल जाती है तब इनसान के बात करने का तरीका भी बदल जाता है जब तक आपकी सोच और पिचार अच्छे नहीं होते तब तक आपके अच्छे दिन नहीं आते फ्रिक्ष कभी इस बात पर व्यर्थ नहीं होता कि उसने कितने पुष्प खो दिये वह सदैव नए पुष्पों की सजन में व्यस्त रहता है जीवन में इतना कुछ खो गया इसकी पीड़ा को भूल कर तो क्या नया कर सकते हैं इसी में जीवन की सफलता है कोई फाइदा नहीं किसी के पीछे पीछे जाने का हस्ते हस्ते अपना जीवन बिताओ और भूल जाओ उसे जो तुम्हें भूल गया अगर मेरा भक्त मौन होकर मेरे बिस्वास पर सब सुन रहा है तो यदि उसके मौन का और उसके विश्वास का जबाब मैं दूँगा आप किसी का भागय नहीं बदल सकते लेकिन अच्छे प्रेंड़ना दे कर किसी का मार्ग दर्सन तो कर सकते है स्री कृष्न कहते है कीवन में कभी मौका मिले तो सार्थी बनना स्वार्थी नहीं करोथ के समय थोड़ा रुक जाना और गलती के समय थोड़ा जुक जाना तो दुनिया की सब समझाएं हल हो जाएंगी सबसे समझदार और स्तिर बुद्धिमान वाला व्यक्ति वही है जो सफलता मिलने पर एहंकार में नहीं आता और विफलता मिलने में गम में नहीं डूप जाता हमारा भाग्या हमारे ही उन कर्मों का फल है जिन कर्मों को हमने अतीद में किया है उसी तरह हम आज जो कर्म कर रहे हैं वहां हमारे आने वाले कल को निर्धारित करता है जिसे अकेले में रोकर चुप होना और अपने दर्द को चुपाना आता है वह आज दुनिया में सबसे तागतवर है दर्द तो वो ही देते हैं जिन्ने आप अपना होने का हक देते हैं वरना गैड तो हल्का सा धक्र लगने पर भी माफी मांग लेते हैं माली पौधे में पानी प्रती दिन देता है लेकिन फल सिप माशम में ही आते हैं इसलिए जीवन में धैर्य रखें हर काम अपने समय पर ही होगा जो व्यक्ति सपस्ट साफ सीधे बात करते हैं उनकी वानी कठोर जरूर हो सकती है लेकिन ऐसे व्यक्ति कभी किसी को धोका नहीं देते जो व्यक्ति को बदलना संभव नहीं हो उस व्यक्ति के प्रति अपनी मनो स्थिती बदल दो उससे कुछ हद तक आनन्द तो प्राप्त ही होगा जीत और हार आपकी सोच पर नेर्भर करती है मान लो तो हार है ठान लो तो जीत है वक्त कब क्या रंग दिखा दे हम नहीं जानते, वरना सीरिराम को रात को राजय मिलने वाला था, सुबह उन्हें वनवास मिला, सहन सीलता एक बहमूल्य गुण है, पर अपने आत्म सम्मान को खोकर कुछ भी सहन करना अपने आप को खोना है, सभी का सम्मान करना बहुत अच् पर आत्म सम्मान के साथ जीना खुद की पहचान है यदि कोई मुझसे पूछे कि मैंने जीवन में क्या पाया और क्या खोया तो अवश्या पताऊंगा कि मैंने जो खोया वो मेरा अग्यान था और जो पाया वो इश्वर की किरपा थी मैं मेरे और इश्वर के बीच एक उपसूरत रिस्ता है मैं ज़्यादा नहीं मांगता और भगवान कम नहीं देते मुझे भागय कहते हैं क्रोध उन लोगों को अधिक आता है जो मन की पीड़ा को सपस्ट रूप से कह नहीं पाते सिर्फ दिखावे के लिए अच्छे मत वनो वह परमात्मा आपको बाहर से नह अच्छे कर्म पर संदेह करें तो कोई बात नहीं क्योंकि संदेह सदा सोने की शुद्धता पर किया जाता है विले की कालिक पर नहीं छोटी सोच संका को जनम देती है और बड़ी सोच समाधान को सुनना सीख लो तो सहना सीख जाओगे और सहना सीख लिया तो रहना सीख ज इनुष्य अपने विश्वास से निर्मित होता है जैसा वह विश्वास करता है वैसा वह बन जाता है